Sawai Madhopur से ट्रेन चल चुकी है। Sawai Madhopur हम आपको दिखा रहे हैं, यहाँ पर रेडियो टावर भी लग चुका है जिसका कहीं ना कहीं शुरुआत की गई है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से तमाम इंजन यहाँ पर खड़े हुए हैं और यह ट्रेन 36 किलोमीटर का एक्चुअल कहीं ना कहीं ये दिखाया जा रहा है कि टेक्नोलॉजी कैसे काम करती है। तो यहाँ Sawai Madhopur हम आपको दिखा रहे हैं, Sawai Madhopur से यह ट्रेन चल चुकी है और यह ट्रेन जैसे जैसे आगे बढ़ेगी वैसे वैसे लोको पायलट केबिन के अंदर तमाम इंफॉर्मेशन आती रहेगी। यहाँ देखिए, उत्सुकता देखिए, Sawai Madhopur पर जो लोग खड़े हुए हैं उनको पता है खुद रेल मंत्री इस स्पेशल ट्रेन के अंदर, स्पेशल ट्रायल के अंदर हैं, यानी एक्चुअल तरीके से कवच किस तरीके से काम करता है इसका यह कहीं ना कहीं Demonstration है। सचिन जी, क्या कहेंगे, यह Demonstration किस तरीके से अलग है?
ये Demonstration इस तरीके से अलग है कि कवच की अब तक की जो है वो सबसे उन्नत प्रणाली है, जो उन्नत संस्करण आया है 4.0, वो यहाँ पर 108 किलोमीटर का जो पैच है मथुरा से इधर इस बीच में वो लगा दिया गया है। और उसका आज हम जब आ रहे हैं तो रेल मंत्री जी ने अभी उसका टावर को उन्होंने अवलोकन किया है। अब एक दूसरी जगह जा रहे हैं जहाँ पर और दूसरे उपकरणों का अवलोकन करेंगे। तो वो जो 4.0 है वो स्टैंडर्डाइज कर दिया है, सब लोगों ने देखा कि उसको जो भी कवच के जो विभिन्न उपकरण होते हैं तो ये डेवलप कैसे किया गया, तो रेल मंत्री जी ने खुद ही बताया कि भारत में अलग-अलग स्थानों पर Railway की अलग-अलग विविधताएं हैं, परिचालन के हिसाब से, उसके निर्माण के हिसाब से, उन सबको एक रूप में इंटीग्रेट किया गया और इंटीग्रेट करने के बाद में एक कॉमन प्लेटफॉर्म बना करके उसको ये यूज़ किया गया है और उसका प्रॉपर परीक्षण अब वो भी शुरू हो गया है। और बाकी हम सब जानते हैं कि दिल्ली मुंबई और दिल्ली हावड़ा वाले रूट पर लगभग 3000 किलोमीटर के दूरी में इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए कार्रवाई शुरू हो चुकी है।
यानी 3000 किलोमीटर के लिए कवच कहीं ना कहीं तैयार है कहा जा सकता है। और Kavach4.0 की जब हम बात करते हैं तो सचिन जी समझाइए हमारे दर्शकों को कि Kavach4.0 क्या बला है।
देखिए, दो चीज़ें हैं इसमें। एक आम लोगों के लिहाज से अगर हम तकनीकी में जाएंगे तो वो संभवतः हमारे दर्शकों को पूरी तरह से समझ में ना आए, तो हम केवल और केवल उस बात पर बात करेंगे कि जिससे आम लोगों को क्या फ़ायदा होने वाला है। देखिए, एक तो जैसे ही आपकी गाड़ी की ओवर स्पीड होगी, जो एक, एक मान्य स्पीड होती है किसी भी जगह पर, उससे अगर ओवर स्पीड हो रही है तो तुरंत वो 2 किलोमीटर प्रति घंटा अगर जैसे ही ओवर स्पीड होगा तो एक अलार्म बजेगा। जैसे ही 5 किलोमीटर अधिक होगा तो फिर उसके बाद में वो गाड़ी धीमी होनी शुरू हो जाएगी।
सात किलोमीटर अधिक होगा तो उसमें ब्रेक लग जाएगा और इस तरह से करके नौ किलोमीटर होगा तो वो पूर्ण ब्रेक लग जाएगा, आप इमरजेंसी ब्रेक लग जाएगा। तो इस तरह से गाड़ी को ओवर स्पीड होने से अपने आप वो रोकेगा, आप
यानी ओवर स्पीड को ऑटोमेटिक तरीके से रोकेगा,
ऑटोमेटिक तरीके से वो रोक लेगा जाकर के, चाहे कैसी भी परिस्थिति हो। दूसरी चीज़ कि एक ट्रेन कोलिजन वाली स्थिति आने के पहले ही वो जो है सौ मीटर पहले ही गाड़ी पर ऑटोमेटिक ब्रेक लगा करके उसको इमरजेंसी ब्रेक लगा करके रोक देगा, ताकि अगर गलती से अगर कहीं गाड़ी एक ही ट्रैक पर दो गाड़ियां आ गई और आगे पता चल रहा है कि उसमें कोई बाधा है और दूसरा इंजन है, तो वो ऑटोमेटिकली ब्रेक लगा करके रोक देगा। एक तो ये फ़ायदा हो गया। दूसरी चीज़ कि locomotive में जो आपकी डिवाइस लगी होगी वो सिग्नल को बहुत पहले, जो विजुअल रेंज होती है उसके बहुत पहले ही पढ़ लेगा वो। तो जब हम गाड़ी की मान लीजिए ट्रैक पर स्पीड बढ़ाने की कोशिश करते हैं कि 160 के एम पी एच पर हमें गाड़ी चलानी है और इस ट्रैक को करना है, उसमें भी ये इसलिए फ़ायदेमंद होगा कि पहले ही कैब उस सिग्नल को पढ़ लेगी कि सिग्नल क्या है, ग्रीन सिग्नल है तो
यानी सिग्नल का एक्सपेक्ट भी पड़ेगी।
आस्पेक्ट उसका पहले से पढ़ लेगी। तो इससे क्या होगा कि बहुत पहले जब पढ़ लेगी तो अगर आपको मान लीजिए गाड़ी धीमी करनी है, तेज करनी है जा करके, तो ड्राइवर को ये पहले से प्रिपेयर रहेगा। इसका दूसरा फ़ायदा ये होगा कि उत्तर भारत में हम सब जानते हैं कि कोहरा बहुत पड़ता है सर्दियों में और उसमें सिग्नल दिखाई नहीं देता है, गाड़ी बहुत धीमे धीमे हमें चलानी पड़ती है। तो वो सिग्नल आस्पेक्ट को पढ़ लेगी, कैब सिग्नलिंग इसको हम बोलते हैं। कैब सिग्नलिंग का अगर फ़ायदा मिलेगा तो हम कोहरे में भी गाड़ी को सामान्य स्पीड से, जो भी हमारी गाड़ी की जो मान्य स्पीड है उसके हिसाब से हम उसको चला सकेंगे गाड़ी।
बड़ी बात आप कह रहे हैं, यानी कोहरे में भी ट्रेनें स्पीड में चलेंगी कहा जा सकता है।
बिल्कुल कोहरे में भी गाड़ियाँ वो चलेंगी। और अभी हम सब लोग देख रहे हैं कि लगभग लगभग 45 से 50 प्रतिशत लोकों में सब में ये उपकरण जो इससे संबंधित हैं वो लगाए जा चुके हैं। जो ट्रैक 3000 किलोमीटर पर ओ एफ सी बिछानी है उसमें 90 प्रतिशत से अधिक ट्रैक के ऊपर पचानवे प्रतिशत लगभग हो गया होगा, उस पर ओ एफ सी बिछाई जा चुकी है। 70 प्रतिशत स्टेशन पर वो जो उसके उपकरण लगाए जा चुके हैं, आर एफ I D लगाई जा चुकी है।
आर एफ I D
तो ये काम बहुत तेज़ी से चल रहा है, हम देख रहे हैं। और हमें लगता है कि एक डेढ़ साल के अंदर कम से कम दिल्ली मुंबई और दिल्ली हावड़ा रूट पर ये कवच 4.0 लग करके तैयार हो जाएगा। और अब जब वो तैयार हो जाएगा, इसी बीच में हम देख रहे हैं कि Railway ने जो पटरियों के इर्द गिर्द जो फेंसिंग करने का जो उन्होंने काम शुरू,
फेंसिंग काफ़ी ज़रूरी है, ये कहा जा सकता
हाँ वो चल ही रहा है। और हमने देखा कि Railway ने पूरा दीवार वाला ना करके, जैसे हाईवेज़ पर आपने देखे होंगे कि वो दो डब्लू लेवल की जो आयरन प्लेट लगी होती हैं वो प्लेट लगाने का प्रयोग किया है और उसका प्रयोग काफ़ी सफल भी रहा है। तो वो प्लेटें जैसी लग जाएंगी, जल्दी काम हो जाएगा वो। तो एक दो साल में आप कम से कम इन दो रूट को पूरा का पूरा सेमी हाई स्पीड यानी 160 के एम पी एच के बराबर आप तैयार देखेंगे।
यानी 160 के एम पी एच की रफ्तार पर बेधड़क तरीके से चलेंगी कवच लगाकर, ये कहा जा सकता है। सर, एक और चीज़ जो इसमें ज़्यादा ध्यान दी जा रही है कि ये टेक्नोलॉजी तो ठीक है कि आमने सामने की टक्कर नहीं होगी, कोहरे में भी चल लेंगे, लेकिन इसका अगर हम रेट ऑफ रिटर्न की बात करें कि अगर हम कॉस्ट की बात करते हैं तो कितनी पड़ेगी, रेट ऑफ रिटर्न उस हिसाब से कैसा कहा जा सकता है?
कॉस्ट मोटा मोटी पहले शुरू में अनुमान बत्तीस हज़ार करोड़ के लगभग का लगाया गया था इसमें, आ, लेकिन आ, मैं आपको ये बताऊं कि इसकी कॉस्ट को मेरा अपना व्यक्तिगत मानना है कि इस पैसे के हिसाब से नहीं तोलना चाहिए। इससे जो फ़ायदे होने वाले हैं वो उस कॉस्ट से कहीं अधिक होने वाले हैं, बहुत ज़्यादा होने वाले हैं। अगर आप एक सुरक्षित यात्रा कर सकते हैं, तेज़ गति से आप यात्रा कर सकते हैं, आपको मौसम के जो विपरीत जो असर होते हैं उसको भी आप उसको भी आप एड्रेस कर पा रहे हैं, तो मुझे लगता है कि भारत की जो Railway है ये तकनीकी सुरक्षा की दृष्टि से एक दूसरे युग में जा रही है।
अच्छा, एक और चीज़ है, जब हम कवच की बात करते हैं, कवच का जो कहना है कि भाई आमने सामने की टक्कर नहीं होगी, एक ट्रैक पे जो ट्रेन है वो आ जाती है, उसको कहीं ना कहीं रोकने का काम होगा। लेकिन यहाँ एक सवाल और उठता है, इतनी अगर हम पिछले कुछ सालों की बात करें तो ऐसी इन्हीं गिनी चीज़ें हुई होंगी जिसमें एक ही ट्रैक पर आके ट्रेनें टकराई हों, क्योंकि ऑटोमेटिक सिग्नलिंग भी आ गई है, तमाम और उपकरण आ गए हैं। तो ऐसे में कवच को लाना, क्या कवच से कहीं जो ट्रेन का फ्रैक्चर है वो पता चलेगा? कवच से पता चलेगा कि पहिया टूटा हुआ है, कवच से पता चलेगा किसी ने सिलेंडर रख दिया है? इस तरीके की जो चीज़ें हो रही हैं, अगर उसके संदर्भ में देखें तो कवच कितना कारगर है?
अब इसका एक दूसरा तर्क ये हो सकता है तो क्या हम कवच लगाएं ही ना, या हम कोई सुरक्षा प्रणाली लगाएं ही ना। आप ये देखिए कि हम एक चरणबद्ध तरीके से कोई आदमी अगर ऊपर जाता है तो वो एक एक चरण करके आगे बढ़ता है। ये हम एक बहुत महत्वपूर्ण चरण में हम पहुंच गए हैं। इस चरण के बाद में जब अगला चरण होगा तो जो बातें आप कह रहे हैं उन चरणों का भी निश्चित रूप से समाधान कहीं ना कहीं मिलेगा। और दूसरी चीज़, हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि पूरे विश्व में जो Railway की जो ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन प्रणालियां हैं, सिस्टम हैं जो भी हैं, उनमें भारत का जो कवच जो बनाया है, जो स्वदेशी तकनीक से बनाया है, उसकी रैंकिंग काफ़ी ऊपर है। S I L four level का हम उस पर हमको रेटिंग मिली हुई है, सर्टिफिकेशन है हमारे पास में। और दुनिया के और दूसरे तमाम विकसित देश जो हैं वो कवच के बारे में जानकारी हासिल करना चाहते हैं। हमारे रेल मंत्री जब बाहर, जब भी विदेश यात्राओं पर जाते हैं तो वहाँ के रेल मंत्री उनसे कवच के विषय में ज़रूर पूछताछ करते हैं, जानकारी लेना चाहते हैं। ये एक अंतर्राष्ट्रीय उत्सुकता का विषय बन गया है। तो हमको इसको उस रूप में नहीं देखना चाहिए कि उसमें सिलेंडर का, हाँ सिलेंडर का पता नहीं लगा पा रहे हैं अभी, लेकिन मुझे लगता है कि आने वाले समय में हो सकता हो कि आगे लोको जो आपका लोकोमोटिव है उसके आगे कैमरे हों, इतने सेंसिटिव कैमरे हों कि पटरी के अंदर कोई भी चीज़ गड़बड़ हो रही हो वो पहले से ही उसको सेंस कर लें। हो सकता हो आगे चल के आने वाले में कुछ ऐसी डिवाइस भी बने जिससे पटरी की सेंस करके उसमें फ्रैक्चर या इत्यादि का पहले पता लगा लें, तो वो सब चीज़ें संभव हैं और आने वाले समय में निश्चित रूप से ये कुछ होगा।
अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ मैं जानना चाह रहा हूँ, ये जैसे कवच 4.0 कहा जा रहा है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि जो रेडियो सिग्नल्स हैं उनका इस्तेमाल किया जाएगा, तो रेडियो टावर लगेंगे, आर एफ I D लगेगी, तो इसमें क्या जो कंपनियां हैं उनके पास ये एक्सपर्टीज है भारत के अंदर?
कंपनियों के पास में एक्सपर्टीज़ होगी और उसका पहले टेक्निकल, और जब वो आप किसी को जब आप टेंडर देते हैं या किसी को आप उसको अनुबंध करते हैं तो आप हमेशा ये पहले उसको देखते हैं कि उसकी टेक्निकल कैपेबिलिटीज़ क्या हैं। जब टेक्निकल कैपेबिलिटीज़ हैं तभी उनको ये काम करने के लिए दिया जाता है, तो इसलिए इसमें कोई संदेह की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए।
यहाँ आप समझ सकते हैं कवच 4.0 का कहीं ना कहीं एक्चुअल परीक्षण किया जा रहा है। यहाँ पर हम आपको वह पूरा का पूरा ट्रैक दिखा रहे हैं। Sawai Madhopur से हम चल चुके हैं, 36 किलोमीटर तक यह ट्रेन जाएगी और ये एक्चुअल Demonstration है। जैसा कि रेल मंत्री ने खुद NewsStation को बताया कि इसको ट्रायल कहना गलत होगा, यह एक्चुअल Demonstration है। और जैसा कि सचिन जी बता रहे हैं, 3000 किलोमीटर में इसको लगाया जा चुका है, जल्द ही दूसरी जगहों पर भी इसके, इसके लगाए जाने की संभावना है। तो आपकी जो निरापद यात्रा है उसके लिए भारत सरकार काम कर रही है, तमाम इंजीनियर्स काम कर रहे हैं, तमाम लोग काम कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि कवच 4.0 को लेकर दुनिया भर में सुगबुगाहट है, क्योंकि यह मेक इन इंडिया के तहत घर में बनाई गई टेक्नोलॉजी है। इस तरीके की टेक्नोलॉजी अगर आप बाहर लेने जाते हैं तो आपको काफ़ी महंगी पड़ती है, और जब घर में बनी है तो कहीं ना कहीं अब इसका एक्सपोर्ट भी होगा। जब हम इस्तेमाल करेंगे, दुनिया को दिखाएंगे कि यह टेक्नोलॉजी कारगर है, और देश के अंदर जब दुर्घटनाएं जीरो हो जाएंगी तो कहीं ना कहीं एक नया रिकॉर्ड बनेगा। यहाँ एक बार फिर से मैं कैमरामैन को कहूँगा कि वो बाहर का दृश्य दिखाएं, किस तरीके से स्टेशन पीछे छूटते हुए और इस पूरे के पूरे ट्रैक पर यहाँ हम कह सकते हैं आर एफ I D लगाया जा चुका है। साथ ही साथ देखिए फेंसिंग भी है। जब आर एफ I D की हम बात करते हैं, जब सेफ जर्नी की बात करते हैं तो फेंसिंग भी चाहिए। तो यहाँ जो Railway की पटरी है उसके लिए फेंसिंग है। और दूसरी बड़ी बात यह है कि लेवल क्रॉसिंग गायब की गई हैं, अनमैंड क्रॉसिंग्स को खत्म किया गया है। Railway लगातार काम कर रही है जिससे जो भारतीय Railway की यात्रा है वो सुखद रहे, कहीं कोई परेशानी ना आए। देखिए किस तरीके से स्पीड में एक और ट्रेन निकलती हुई, और जब ट्रेन पास में होगी तो ट्रेन को खुद ही पता चल जाएगा कि सामने ट्रेन है। और सबसे बड़ी बात जो रेल मंत्री ने बताई है वो हम कह सकते हैं कि सिग्नल की अगर हम बात करते हैं तो सिग्नल का एस्पेक्ट खुद ही पता चलता रहेगा, यानी इंजन को पता होगा कि आगे कौन सा सिग्नल है, आगे कौन सी ट्रेन है, यानी निरापद यात्रा का एक नया युग शुरू होने जा रहा है। कैमरामैन शकील अहमद के साथ सिद्धार्थ, NewsStation Sawai Madhopur से ट्रेन के अंदर।